शेख से एक इलतिजार पॉम हिंदुस्तानी आप कहते हैं कि मैं आपके इसलाम को अपना दीन मानू क्यों मेरा इसलाम मेरा दीन नहीं हो सकता क्यों कोई और दीन मेरा दीन नहीं हो सकता आप कहते हैं कि इसलाम से इनहराफ इसलाम का इर्तिदाद गद्दारी है और गद्दार की सजा मौत होती है और यूं आप कहते हैं कि आपके इसलाम का मुर्तब वाजिबुल गत्ल है कैसे? इसलाम क्या एक वतनियत है? या इसलाम किसी कबीले का नाम है? इसलाम तो हुजूर एक फलसफ़े जिन्दगी का नाम है हर दीन सिर्फ एक फलसफ़े जिन्दगी होता है सिर्फ एक दुनिया को देखने का, समझने का और उसमें जीने का एक तरीका होता है और यह तरीका, यह फलसफ़ा हर इंसान की अपनी जिम्मेदारी होता है दीन इन्फिरादी फैसला है, इजतिमाई नहीं अगर यह इजतिमाई होता, तो क्या आप जन्नत का लालच और जहन्नुम का डर इन्फिरादी सतह पर अपने धंदए दीन को फरोग देने के लिए इस्तेमाल कर सकते जरा सोचिए, आप बड़े हैं, आपको मुझसे कुछ भी कहने का हक है लेकिन सही फैसला करना अपनी अकल से मेरा फर्ज अगर इसलाम में दीन को इन्फिरादी फैसला न माना गया होता तो क्या नभी करीम सल्ले लाह लाह वसलम काफिरों को उनके अपने बड़ों के दीन से मुनहरिफ करने का जवाज रख सकते थे और उससे पहले खुद अपने बड़ों के दीन के मुर्तद हो सकते थे और यूँ जिस उसूल पर इसलाम की नीव पड़ी हो आप उस आजादी उस जिम्मेदारी से मुझे दूर रखने की कोशिश बता और मुसलमान कैसे कर सकते हैं सरकार आप अपने जवाबों की तैयारी करें मैं अपने जवाबों की तैयारी करेंगा मैं आपकी इज़त करता हूं और करते रहना चाहता हूं इसलिए बरह करम अपनी लगवियत अपने तक ही मैदूत रखें झाल